नमस्ते, मेरा नाम vandana saroj है और ये वीडियो मैं बना रही हूँ अपने चैनल के एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे। इसमें मैं बात करूंगी Life certificate के बारे में। Life certificate जिसे हिंदी में बोला जाता है जीवन प्रमाण पत्र। तो अगर आप भी किसी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम करते थे और अब आप उनसे पेंशन ले रहे हैं तो आपकी पेंशन हमेशा टाइम पे आती रहे, इसके लिए आपको बनवाना होता है Life certificate. अदरवाइज आपकी पेंशन रुक सकती है। तो Life certificate kya hota hai, साथ में आपको ये कब जमा करना होता है हर साल अपने बैंक या पोस्ट ऑफिस में। अगर आप एनआरआई हैं और इस टाइम इंडिया में नहीं रह रहे हैं तो आप अपना Life certificate अपनी पेंशन की कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए कैसे सबमिट कर सकते हैं, आपके पास क्या-क्या ऑप्शन रहते हैं, साथ में Life certificate बनाने के क्या-क्या तरीके हैं, और अगर आपको अपना Life certificate बनवाने में या इससे जुड़ी हुई कोई भी परेशानी आती है तो आप कहां पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Life certificate या जीवन प्रमाण पत्र एक तरह का प्रूफ होता है, एक तरह का प्रमाण होता है कि आप अभी भी जीवित हैं। अगर आपने कभी भी किसी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम किया है और अब आप उनसे पेंशन लेते हैं तो हमेशा टाइम पे आपके Bank account में या आपके पोस्ट ऑफिस के अकाउंट में पेंशन आती रहे, इसके लिए आपको अपने जीवित होने का प्रमाण हर साल जमा कराना होता है अपने बैंक या पोस्ट ऑफिस में, जहां भी आपकी पेंशन आती है। ये एक तरह का प्रूफ है, प्रमाण है कि मैं अभी जीवित हूं और जब मैं ये Life certificate जमा कर रहा हूं अपने बैंक या पोस्ट ऑफिस को जहां मेरी पेंशन आती है, उसके बाद से पूरा अगले एक साल तक मेरी पेंशन टाइम पे मेरे अकाउंट में आती रहनी चाहिए। ये जो Life certificate है ये आपको हर साल जमा कराना होता है एक अक्टूबर से लेके तीस नवंबर के बीच में। डेट थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है, अदरवाइज जनरल जो टाइम है वो तीस नवंबर आखिरी तारीख होती है Life certificate जमा कराने के लिए। अब जो आप स्क्रीन पे डॉक्यूमेंट्स देख रहे हैं ये चाहिए आपको अगर आपको अपना Life certificate बैंक या पोस्ट ऑफिस की ब्रांच में जाके बनवाना है, या फिर सिटीजन सर्विस सेंटर पे जाके बनवाना है, या फिर डिजिटल Life certificate online बनवाना है। और किसी भी तरीके से आप अपना Life certificate बनवाते हैं तो उन सभी केसेस में आपके जो फिंगरप्रिंट है वो बायोमेट्रिक डिवाइस से स्कैन होते हैं, या फिर जो आपकी आंखों का आइरिस स्कैन होता है वो रिक्वायर्ड होता है। तो इसीलिए जहां भी आपकी पेंशन आ रही है, पोस्ट ऑफिस है या कोई बैंक है, वहां पर आपका आधार नंबर जरूर अपडेट होना चाहिए और साथ में मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो कि आधार में भी अपडेटेड है। अब बात करते हैं किन किन तरीकों से आप अपना Life certificate बनवा सकते हैं। आप घर बैठे ऑनलाइन बायोमेट्रिक डिवाइस खरीद के उसको कनेक्ट करके अपने कंप्यूटर से तो अपने आप से भी डिजिटल Life certificate बना सकते हैं और वहीं से सबमिट हो जाता है ये।
तो आपको बैंक या पोस्ट ऑफिस की ब्रांच में जाने की भी जरूरत नहीं होती।
सेकंड है।
वो है डोर स्टेप फैसिलिटी। तो हाल फिलहाल एक डोर स्टेप फैसिलिटी भी शुरू की गई है जो कि पोस्ट ऑफिस ने शुरू की है। दूसरा है डोर स्टेप फैसिलिटी, जहां पर 12 ऐसे पब्लिक सेक्टर बैंक है जिन्होंने एक अलायंस किया है, गठबंधन किया है Life certificate को कस्टमर के घर पे ही बनवाने का। तो पोस्ट ऑफिस की डोर स्टेप फैसिलिटी आप कैसे यूज कर सकते हैं, या फिर ये जो 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं इन्होंने जो डोर स्टेप फैसिलिटी शुरू की है वो आप कैसे यूज कर सकते हैं, और साथ में डिजिटल Life certificate आप कैसे बनवा सकते हैं, इन सब की डिटेल आपको मिलेगी मेरी दूसरी वीडियो में, जो कि आप ऊपर कार्ड में भी देख रहे हैं और साथ में इस वीडियो के एंड में भी आपको वो वीडियो देखने को मिलेगी, वो आप देखें।
आप सिटीजन सर्विस सेंटर पे डिजिटल Life certificate कैसे बनवा सकते हैं?
तो सिटीजन सर्विस सेंटर्स हैं बहुत सारे जो कि डेजिग्नेटेड हैं Life certificate बनाने के लिए, वहाँ पे बायोमेट्रिक डिवाइस भी होती है। तो जो डॉक्यूमेंट मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ वो सब आपको कैरी करने होते हैं। सिटीजन सर्विस सेंटर उनकी डिटेल्स अगर आपको चाहिए तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप एसएमएस कर सकते हैं। तो आपके एरिया में जो भी नियरेस्ट सिटीजन सर्विस सेंटर होगा उसकी डिटेल आपके फोन पे आ जाएगी।
ये है जीवन प्रमाण की वेबसाइट और यहाँ पे आप जाएंगे लोकेट अ सेंटर, यहाँ से आप जाएंगे सिटीजन सर्विस सेंटर, यहाँ पे जाके आप अपना डिजिटल Life certificate बनवा सकते हो। तो यहाँ पे आपने सारी डिटेल्स डालनी है, उसके बाद सर्च और जो जो सेंटर्स आएंगे वहाँ पे जाके आप अपना डिजिटल Life certificate बनवा सकते हो। अगर आपको डिजिटल सर्टिफिकेट खुद से जनरेट करना है और बायोमेट्रिक डिवाइस आपने ऑलरेडी इंस्टॉल कर ली है तो गेट अ सर्टिफिकेट। नेक्स्ट है
जिस भी बैंक में आपकी पेंशन आती है या जिस भी पोस्ट ऑफिस में आपकी पेंशन आती है तो वहां पर भी आप जाते हैं, वही डॉक्यूमेंट्स आपको देने होते हैं। जीवन प्रमाण की जो एप्लीकेशन है वो आपकी स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद आपका जो बायोमेट्रिक स्कैन है, फिंगरप्रिंट है, वो लिया जाता है और उसके बाद एक प्रमाण आईडी आपकी जनरेट हो जाती है और वहीं पे आपका Life certificate सबमिट हो जाता है पूरे एक साल के लिए। दूसरा, अगर आपने अपना Life certificate बनवा लिया है लेकिन आप डिसेबिलिटी की वजह से या किसी और रीजन, जैसे आप बीमार हैं उसकी वजह से बैंक या पोस्ट ऑफिस के ब्रांच में जाके उसको जमा नहीं करा सकते, तो उस केस में किसी भी गैजेटेड ऑफिसर से, उसकी पूरी लिस्ट भी वेबसाइट पे दी हुई है जीवन प्रमाण की वेबसाइट पे, उनसे आप साइन करा के ये Life certificate किसी और के हाथों भिजवा सकते हैं उस पर्टिकुलर पोस्ट ऑफिस या बैंक में और आपका Life certificate सबमिट हो जाएगा। अब अगर आप एनआरआई हैं और आपकी पेंशन आती है स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट से, तो आप अपना Life certificate कैसे सबमिट कर सकते हैं अगर आप अब्रोड सेटल हो गए हैं और इंडिया आके Life certificate नहीं दे सकते उस केस में। तो जो एम्बेसी है या हाई कमीशन ऑफ इंडिया है या फिर इंडियन कॉन्सुलेट है, वो आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप वहां पे विजिट कर सकते हो और अपना Life certificate बनवा सकते हो और वही आपकी हेल्प कर सकते हैं इसको वहीं से सबमिट कराने में।
अब अगर आप डिसेबल हैं या बहुत बीमार हैं तो उस केस में जहां भी आप रहते हैं अब्रोड में, जिस भी कंट्री में, वहीं से आप अपने डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं, कुरियर कर सकते हैं इंडियन एम्बेसी में या फिर हाई कमीशन ऑफ इंडिया या इंडियन कॉन्सुलेट में। साथ में आपको डॉक्टर का सर्टिफिकेट भी अटैच करना होगा जहां पे मेंशन होगा कि किस वजह से आप जो हाई कमीशन ऑफ इंडिया है या एम्बेसी है वहां पे विजिट नहीं कर सकते, जैसे कि कोई डिसेबिलिटी है या सीरियस कोई डिजीज है, बीमारी है, तो वो उसमें सर्टिफिकेट में मेंशन होना चाहिए। तो इस तरीके से कुरियर करके भी जो एम्बेसी है वो आपकी हेल्प करेगी और Life certificate बना देगी और इवन सबमिट भी करा देगी। अगर आपको Life certificate या जीवन प्रमाण पत्र बनवाने में कोई भी परेशानी आती है या आपका इससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे या फिर ईमेल पे जीवन प्रमाण टीम को कांटेक्ट कर सकते हो। अब एक और मेरी वीडियो है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के एंड में भी मिलेगा, उसमें मैंने बताया है कि घर बैठे आप डोर स्टेप बैंकिंग या डोर स्टेप फैसिलिटी से अपना Life certificate कैसे बनवा सकते हैं। और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक हमेशा पहुंचती रहे, इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
वीडियो के नीचे जाएं, यहाँ रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा है, इस पर क्लिक करके घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें। यहाँ से वीडियो को लाइक करें और यहाँ से दूसरों के साथ शेयर करें।